प्रेत बेल होती है। ये जो प्रेत बेलें होती हैं ये क्या करती हैं, आपको पकड़कर कैद कर कर आपके ऊपर लिपट जाती हैं और फिर उसके बाद में ये आपको अपने अंदर समाहित कर लेती हैं। आपकी बॉडी भी नहीं मिलने वाली। बहुत विद्वान पंडित या तांत्रिक कह लीजिए आप, उन्होंने अंगूठा पकड़ा उनके दादाजी का और उन्होंने कहा ये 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 है।
अच्छा।
और जो मेन चीज़ थी जो निकल के आई वो वो ऐसी चीज़ थी जिसका कोई तोड़ ही नहीं था। और सुनने में बड़ा अजीब लगेगा, उसको सिर्फ एक ही चीज़ से समाप्त किया जा सकता है कि उसे कोई अपने ऊपर ले ले।
तो दोस्तों स्वागत है आपका एक नए podcast में एंड इस podcast में Trishala ji is back for the third time. जैसा कि हमने कहा था त्रिशला जी के पास इतना ज्ञान है कि हम इनसे जितना ज्ञान बटोरे उतना कम है। ऑन कैमरा जितनी ये बातें हमें बताती है, ऑफ कैमरा उससे ज़्यादा ये हमें बातें बता के ऐसे टीज कर देती है कि तुम्हें ये पता है, ये भी नहीं पता, ये भी नहीं पता। तो हमें मजबूरन इनको बुलाना पड़ता है अपने podcast पे ताकि हमारे साथ साथ आपको भी नई नई बातें पता चलती रहे। सबसे पहले तो जय Shri Krishna ma'am, welcome back again.
जय श्री कृष्णा। जय श्री Krishna.
और आज हमारा जो ये podcast है वो दूसरे चैनल पे जा रहा है। इस चैनल पे आप पहले बार इंट्रोड्यूस हो रहे हैं and surely not the last time.
जी।
<laughs> तो मैम से हमारा डिस्कशन हो रहा था कि मैम को हमने बताया था कि हमारी ऑडियंस को टेम्पल्स के बारे में, मिस्ट्रीज़ के बारे में जानने में बहुत इंटरेस्ट आता है। तो मैम ने हमसे ना दो तीन चीज़ें पूछी, जैसा मैं बता रहा था कि आपको इस टेम्पल के बारे में पता है जहाँ ऐसा कुछ होता है। तो हमने कहा ऐसा कैसे हो सकता है। फिर उन्होंने एक और बताया, एक और बताया, एक और बताया। तो हमने कहा मैम इस पे तो podcast बनता ही है। तो मैम बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। <laughs>
तथास्तु। हमारा जो देश है रहस्यों का गढ़ है, और रहस्यों का गढ़ इसलिए है क्योंकि इस भूमि के ऊपर ईश्वर नाना प्रकार के रूप धारण करके बार बार अवतरित होते रहे हैं। और जिस भूमि के ऊपर श्री राम, श्री कृष्ण, हनुमान जी एक कदम भी रख गए तो आप सोचिए उनकी कितनी एनर्जीज यहाँ पर हमारे पास विद्यमान है। और आप सोचिए उनके साथ उनकी परम शक्ति आदि शक्ति के रूप में नाना प्रकार से हमारे साथ साथ चली हैं, चाहे माँ राधा हो चाहे माँ सीता हो, ठीक। तो हमारे यहाँ तो चमत्कार और रहस्य होना बिल्कुल लाजमी है। मंदिरों के बारे में भी बताऊंगी और कुछ ऐसी चमत्कारी चीज़ों के बारे में भी बताऊंगी जिसे सुनकर आपको ऐसा लगेगा ओ my God. चलो, मंदिर एक दो तीन नहीं, हजारों लाखों मंदिर हैं ऐसे जिनके बारे में आप सुनकर ये कहेंगे कि ऐसा भी होता है, सच में पर होता है।
जैसे कि एक बहुत प्रसिद्ध मंदिर है बिहार का, जहाँ पर प्रेतों की अदालत लगती है और उसे सुप्रीम कोर्ट ऑफ प्रेत कहा जाता है,
Bhooton Ki Adalat भी कहते हैं कुछ लोग उसे।
Bhooton Ki Adalat भी कहते हैं,
भूतों की बारात सुनी थी मैम, अदालत पहली बार सुनी।
अदालत भी है।
अच्छा।
ये कहाँ पर है
वहाँ पे अदालत लगती है, बिहार में है ये। और इस मंदिर की ये विशेषता है कि वहाँ पर बकायदा जिस जो भूत होता है उसे बुलाया जाता है,
जिसके ऊपर केस चल रहा है?
जिसके ऊपर केस चल रहा है उसे बुलाया जाता है और बुलाकर उसकी पेशी लगती है
तो मैम ये बुलाता भी कोई भूतों का हेड है या फिर कोई देवता वगैरह हैंडल करते हैं सब?
वहाँ पे। वो वो जो मंदिर जो संभाल रहे हैं हाँ। वहीं पर होता है। जैसे मेहंदीपुर बालाजी में अपने आप वो चीज़ें बाहर निकल के आ जाती, क्योंकि वहाँ की शक्तियाँ इतनी असीम हैं कि जब उसके अंदर ऐसी नकारात्मक शक्तियाँ प्रवेश करती हैं तो वो अपने आप को वहाँ पर विचलित कर लेती हैं, उनकी शक्तियाँ खराब होने लगती हैं, उनको घबराहट होने लगती है। तो उनको ये लगता है हमें इस परिसर से बाहर निकालो, हमें यहाँ से भगा दो, हम यहाँ नहीं रह सकते, हम यहाँ के वासी नहीं हैं, यहाँ तो कुछ ऐसा है जो हमें भस्म कर देगा। तो वो जो जोन है, जो एरिया है, जो वहाँ का ऑरा है, वो उनको टच नहीं करता, उनके हिसाब से नहीं है, उनसे बहुत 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 ज़्यादा वहाँ पे शक्तियाँ हैं, तो वो वहाँ पे टिक ही नहीं पाती हैं। और ऐसे कंडीशन में वो अपने आप को बिल्कुल एकदम ध्वस्त कर देती हैं और वो कहती हैं कि हाँ पूछिए, क्या पूछना है हमसे। तो पता चलता है कि उन्होंने किस किस को परेशान किया, कैसे कैसे परेशान किया, वो क्या चाहते हैं, कहाँ से आए। तो एक तरीके से जैसे अदालत लगती है वैसे उनकी अदालत लगती है।
ओके, तो मैम ये वहाँ के जो पुजारी हैं वो लोग हम जैसे आम आम पंडित ह्यूमंस हैं?
हाँ, इस दुनिया में सब कुछ हम जैसे आम ही हैं।
अच्छा। अच्छा।
हम लेकिन Bhooton Ki Adalat का पर्पस क्या है?
Bhooton Ki Adalat का पर्पस ये है कि ये जो आत्माएं या भूत प्रेत जो होते हैं, ये बार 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 क्यों आ रहे हैं और क्यों परेशान कर रहे हैं, ये भी तो जानना ज़रूरी है। ये केवल और केवल इसलिए तो आपको परेशान नहीं करते कि इनको मज़ा आ रहा है आपको परेशान करने में। बेसिकली इनको भी उस योनि से मुक्ति चाहिए, उस योनि से बाहर निकलना है। और उस योनि में ये क्यों है उसका भी एक कारण है। वो कारण पता करने के लिए वहाँ पे जो प्रेत राज है वो उनका पूरा का पूरा अदालत लगाते हैं, पूछते हैं, फिर उसके अनुसार उनकी मोक्ष गति के लिए जो भी साधन होते हैं वो करे जाते हैं।
तो मैम आप यहाँ पे वैसे गए हो कभी, जो भी ये है कि आपने कभी विजिट किया है?
नहीं गई, आप चलिए मैं चलती हूँ।
<laughs> तो मैम जो जो जैसे किसी के साथ प्रॉब्लम है वो जाता है वहाँ पर उस मंदिर में, वो बताता है मेरे को ऐसे ऐसे कोई आत्मा परेशान कर रही है, उस आत्मा
<laughs> परेशान कर रही है या इसके ऊपर किसी ने छोड़ी हुई है ये आत्मा, किसने छोड़ी है, क्यों छोड़ी है, बहुत सारी चीज़ें फिर निकल के आती हैं। देखिए जब जाते हैं पर्टिकुलर जिस आदमी के साथ वो दिक्कत होती है, फिर उससे रिलेटेड बहुत सारी बातें हैं जो वहाँ पर निकल आती हैं।
थोड़ा सा ये बोलने में अजीब लग रहा है, मतलब अगर किसी के ऊपर आत्मा चढ़ी हुई है तो वो बंदा वहाँ पे जाता है, फिर उस आत्मा को वहाँ पेश किया जाएगा कि तू उसके ऊपर क्यों चढ़ा हुआ है, आ जा भैया बता।
बिल्कुल क्लास लगती है जी।
अरे
और हम कंट्रोल एक तरीके से इंसान ही कर रहे हैं कि जो वहाँ के पुजारी हैं वही कंट्रोल कर रहे हैं एक तरीके से। तो ये भी एक नई चीज़ है कि इंसान कंट्रोल कर रहा है, क्योंकि जैसे मेहंदीपुर बालाजी में देखा जाए तो ये है कि वो कंट्रोल करते हैं।
वहाँ पे भी तो वहाँ पे भी तो हनुमान जी का ही मंदिर है।
अच्छा।
कंट्रोल तो हनुमान जी ही करेंगे, कंट्रोल तो वही कर रहे हैं, लेकिन उनके जो वकील हैं वो पुजारी जी हैं।
अच्छा।
वो कोई पर्टिकुलर ऐसा स्थान नहीं है जहाँ पर हम जैसा कोई इंसान बैठा है और वो उनको कंट्रोल कर रहा है। नहीं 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 नहीं, वहाँ पे मूर्ति है, पूरा परिसर है, वहाँ की एनर्जी इतनी हाई है, और वहाँ पे जो बैठे हैं पुजारी वगैरह वो एक तरीके से उनके वकील हैं जो उनके सामने उनकी पेशी लगाते हैं।
और फिर उनकी कोई जेल भी है कि वो जहाँ वो जाते हैं फिर कैद हो जाते हैं, फिर आ ही नहीं पाते कहीं से?
उनकी जेल नहीं है बेटा, मुक्ति है,
अच्छा, वो मुक्ति है फिर।
मुक्ति है।
क्यों ऐसा भी तो होता होगा कि कुछ ज्यादा ही गलत कर दिया तो फिर भाई अब तू तुझे मुक्ति मिलेगी नहीं, अब तो यहीं रह।
<laughs> नहीं नहीं, उन्होंने ज़्यादा गलत कर दिया होगा तब भी उनको मुक्ति ही मिलेगी, क्योंकि उनका जीवन तभी सुधर सकता है जब उनको मुक्ति मिल जाए और उनके वो जो बुरे कर्म हैं, उनके जो पास्ट कर्म हैं वो हट जाए और वो एक नई योनि में नई तरीके से प्रवेश करें।
हम्म।
यही सबसे सही तरीका है। लोग क्या करते हैं, भूतों को कंट्रोल कर लेते हैं। बहुत सारे तांत्रिक हैं, बहुत सारे बाबा अघोरी बहुत सारे हैं, भूतों को कंट्रोल कर लेंगे, प्रेतों को कंट्रोल कर लेंगे, फिर क्या करेंगे, उनको किसी चीज़ में कैद कर देंगे, किसी यंत्र में कैद कर दिया, किसी बोतल में कैद कर दिया, किसी धातु में कैद कर दिया, किसी चीज़ में कैद कर दिया, और फिर उनको जो है कहीं छोड़ दिया। अब आपने छोड़ दिया और बाई चांस कोई ऐसा व्यक्ति आ गया जिसको पता ही नहीं है इस बारे में कि ऐसी भी चीज़ें होती हैं क्या, वो वहाँ आए, उन्होंने उनको मुक्त कर दिया, वो वापस से अपना कर्म करने चले गए। इनकी भी तो गति होनी चाहिए ना, इनको भी सही प्रॉपर प्लेस मिलना चाहिए जाने के लिए। आप भी तो अपने काम के बाद अपने घर पहुंचते होंगे ना, आपको पता है कि इस पूरी दुनिया के अंदर यही जगह है जहां मैं सुरक्षित हूँ और ये मेरा है। तो इनको भी तो एक इनका स्थान प्राप्त होना चाहिए ना, तो ये अपने स्थान पर पहुंच जाते हैं।
हम्म।
मैम वैसे ना हमारे podcast में एक आए थे तो उनका ये कहना था, जैसे उन्होंने देखा था कि एक एरिया है, there is this place in India जहाँ पे भूतों का मेला होता है, तो लोग भूत खरीदते हैं। This is somewhat similar to this thing कि यहाँ पे Bhooton Ki Adalat होती है। तो वो कह रहे, वो एक इन्वेस्टिगेटर ही है बेसिकली, तो उनका ये कहना था कि ये एक मिथ है, ये सब गलत हो रहा है, ऐसे भूत नहीं बिकते, ना ही कोई खरीद सकता। तो ऐसे इस तरीके से किसी ने यहाँ पर भी इन्वेस्टिगेट किया, ऐसा कुछ होता है एक्चुअल में अदालत मतलब?
देखिए जब किसी के ऊपर ऐसी चीज़ें आती हैं, अब आप मेहंदीपुर बालाजी चले जाइए, अब वहाँ पे जब आप साक्षात्कार में उन चीज़ों को देखेंगे कि किसी व्यक्ति के ऊपर कोई ऐसी चीज़ आई हुई है और उसके ऊपर सौ किलो का पत्थर रखा हुआ है। एक नॉर्मली अगर मैं आपको खड़ा कर दूं और आपके ऊपर सौ किलो का पत्थर रख दूं, आपकी क्या स्थिति होगी?
ठीक, वो व्यक्ति सौ किलो का पत्थर कैसे झेल पा रहा है? इसका मतलब उसके अंदर जो एनर्जी है वो इतनी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि वो सौ किलो का वजन भी उसके लिए मात्र एक पॉइंट किलोग्राम है। यही है ना? तो देखिए, चीज़ें तो हैं इस सृष्टि के अंदर, अगर पॉजिटिव चीज़ें हैं तो नेगेटिव चीज़ें भी हैं। और अगर आप हमारे पुराणों के अनुसार जाएं तो ये एक इनकी पूरी की पूरी योनि है जिसके बारे में डिस्क्राइब किया हुआ है। आप गरुड़ पुराण पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक योनि है जिसके अंदर अगर आपने ये ये कर्म नहीं किए तो आपको इसके अंदर प्रवेश करना ही पड़ेगा, आपको इस योनि में कुछ सालों के लिए रहना ही पड़ेगा, एक समय होता है उस तक आपको इसको भुगतना पड़ेगा, और उसमें भी अगर आपके बुरे कर्म रहे तो आपका एक्सटेंड हो जाएगा मामला।
हम्म।
तो हम ये कह दें कि ये मिथ्या है, ये मिथ्या तो नहीं है। जो भुगतते हैं, जो लोग आते हैं, जिन लोगों के साथ सच में ऐसी चीज़ें हो रही होती हैं, वही जानते हैं कि ये मिथ्या है या ये सच है। हाँ, आज हम जिस आधुनिक दुनिया के अंदर रह रहे हैं वहाँ इन चीज़ों को मानना या इन चीज़ों को एक्सेप्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है, और ऐसा लगता है कि कहाँ साइंस की बातें हो रही हैं और कहाँ हम भूत प्रेतों की बात कर रहे हैं। पर आप मुझे एक चीज़ बताइए ना, अगर आप ये मानते हैं कि भगवान बार बार अवतरित ही राक्षसों का वध करने के लिए हुए, तो वो राक्षस कौन थे? वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से उसी योनि के लोग थे जिनको आज हम अदृश्य शक्तियां या अदृश्य योनि के लोगों के साथ काउंट कर लेते हैं। तो चीज़ें तो हैं, बिल्कुल हैं, जो भुगत रहे हैं उन्हें मालूम है कि चीज़ें हैं।
अच्छा मैम, एक थोड़ा सा ऑफ द टॉपिक जा रहा हूँ, बट क्योंकि आज के टाइम की बात चल रही है और मिथ और रियलिटी की बात चल रही है, बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट ऐसी चीज़ें कहते हैं कि कई बार लोगों के मानसिक स्थिति होती है कि उन्हें लग रहा है कि कोई मुझे देख रहा है, कोई मेरे को दबा रहा है। बहुत सारी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर होते हैं, या कई जगहों पे जंगलों में जहाँ जानवर रोने की आवाज़ बहुत सिमिलर होती है उससे कि कोई औरत चीख रही है या रो रही है। तो उस केस में क्योंकि आप एक एस्ट्रोलॉजर हैं और आपके साथ बैठकर हमें इतना तो पता है कि आप एक जेन्युइन चीज़ हमें बता पाएंगी, तो डिफ्रेंशिएट कैसे कर सकता है एक इंसान कि ये एक्चुअली कोई एंटिटी की पावर है या ये सिर्फ एक दिमागी भ्रम है?
हमारी एस्ट्रोलॉजी के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे ऐसे हथियार होते हैं, ऐसे यंत्र होते हैं जिनसे ये पता चल जाता है कि ये सिर्फ जो है हमें बेवकूफ़ या बुद्धू बनाने का काम कर रहा है या सच में ऐसी चीज़ें हैं। जैसे आपको मैं एक चीज़ बताऊं, भूत प्रेत ये एक योनि हो गई, और एक योनि होती है आपके पितरों की।
ठीक है। अब बहुत सारे घरों में आपने देखा होगा कि लोग कहते हैं हमें पितृ दिखते हैं या पितृ आते हैं हमारे ऊपर और वो आकर ऐसा बताकर चले गए।
हम्म।
अब इसमें से बहुत सारे लोग, 90% लोग जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ झूठ बना रहे हैं अपने आप को सबके बीच में स्पेशल दिखाने के लिए, अटेंशन लेने के लिए, ठीक है।
स्पेशल दिखाने के लिए।
लेकिन 10% ऐसी चीज़ें होती भी हैं, पितृ आते भी हैं, पितृ बोलते भी हैं, पितृ बताते भी हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण, जब मंदिरों की बात चल रही है तो सबसे बड़ा उदाहरण राजस्थान का ओम बन्ना का मंदिर,
हम्म।
जहां पर पूजा एक बुलेट की होती है, ठीक।
करेक्ट।
इसका सबसे बड़ा उदाहरण आपके एक ऐसे सैनिक की है कहानी जो मृत है, लेकिन आज भी भारतीय सरकार उसको पैसे भी दे रही है। जब वहाँ से वो अपने यहाँ से जब छुट्टियाँ होती हैं, सब आते हैं, तो उसके नाम की एक टिकट भी बुक कराई जाती है ट्रेन में, उसके नाम की वर्दी, उसके नाप के जूते आज भी जाते हैं, और ऐसा कहते हैं वो आज भी सरहद पे लड़ रहा है।
हम्म।
तो हम ये तो नहीं कह सकते कि 100% मिथ है या 100% गलत है। एक टाइम था जब मैंने ये करना स्टार्ट किया था और जब मैं प्रैक्टिस करती थी, मैं भी एग्जैक्टली यही कहती थी कि ये सब चीज़ें बिल्कुल झूठ होती हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, जहाँ भगवान है वहाँ कोई चीज़ आ ही नहीं सकती। आप भगवान को पूछते हो तो ऐसी चीज़ें होती ही नहीं हैं। मेरे पास एक बहुत छोटी बच्ची आई, लगभग होगी वो 3 या 4 साल की बच्ची, ठीक। आप उसका वज़न कितना मानेंगे?
बारह पंद्रह किलो।
पाँच छः किलो।
300 किलो।
तीन सौ?
300 किलो।
आपके पास फोटो वोटो है उसकी? ये तो यकीन ही नहीं हो रहा। पचास साल सौ
और बच्चा कैसा? बिल्कुल ऐसा, एकदम पतला।
पतला।
जब उसको मेहंदीपुर बालाजी के लिए बोला गया, रेफर किया गया, क्योंकि भाई हमारे तो बस का नहीं है, हम नहीं कर सकते, इस चीज़ को संभाल ही नहीं सकते, ये क्या चीज़ है, ना बच्चा उठ रहा है हमसे, हम बच्चे को ऐसे हिला ही नहीं पा रहे, और इतना छोटा सा बच्चा, नाजुक सा, फूलों जैसा, कि भाई जिसको आप ये कहो कि ये तो 2 मिनट में गोदी में आ जाएगा, और आप उसको हिला ही नहीं पा रहे हो, इतना वजन है उसके अंदर। तो उसको बोला गया कि भाई आप मेहंदीपुर बालाजी ले जाइए, ये तो हमारे बस का नहीं है केस, हम तो नहीं करेंगे। जिस जिस तरह से उसको उठाने की कोशिश की गई वो नहीं उठा, वो बच्ची उठी ही नहीं। 10 लोगों ने कोशिश कर ली, 20 लोगों ने कोशिश कर ली, 50 लोगों ने कोशिश कर ली। फिर वहाँ के एक पुजारी थे, बहुत बूढ़े से, अब तो वो नहीं रहे, उनको फिर स्पेशली लाया गया कि बाबा आप ही चलिए, या ये तो नहीं हिल रहा, ये तो बिल्कुल नहीं हिल पा रहा। तब उन्होंने जो कुछ भी अपने तरीके से किया, धागा बांधा, पानी वानी पिलाया उसको, जो कुछ भी किया, एकदम नॉर्मल, ऐसे गोदी में आ गई।
आराम से, बिल्कुल आराम से। और जैसे ही उसको गाड़ी में बैठाया, गाड़ी के चारों चारों टायर आपके पंचर, ऐसे ठप बैठ गई गाड़ी। फिर उन बाबा ने बेचारे ने अपनी फिर विद्या लगाई, अपनी फिर शक्ति लगाई। उन्होंने कहा ये छोटी गाड़ी नहीं, बड़ी गाड़ी थोड़ी मंगाओ, थोड़े बड़ी गाड़ी मंगाओ।
टेंपू में
तो उन्होंने जीप मंगाई कि जीप भारी होती है, थोड़ी बड़ी गाड़ी मंगाओ। जीप आई, अगेन चार कदम गाड़ी चले और पूरी की पूरी गाड़ी ऐसे बैठ जाए ज़मीन पे। आंखों देखा हाल है। लोग कहते हैं मजाक, मैं कहती हूँ मजाक नहीं है, मुझे तो बोलते हुए भी रूह कांपती है जब ऐसी चीज़ों से हम सामना कराते हैं। फिर वो बेचारों ने फिर उसको गंगा जल पिलाया, दो चार क्रियाएं करी, कुछ कुछ चीज़ें करी। फिर उन्होंने उसको बोला कि नहीं भाई इसको किसी और बड़ी चीज़ में रखिए, और किसी उसमें बस मंगाई गई,
अच्छा,
बस मंगाई गई कि भाई बस के अंदर ले जाते हैं, बस तो बाहर झेल ही लेगी।
बस भी नहीं झेल पाई।
ये देखा है आपने?
आंखों से,
शिट यार,
आंखों से देखा है। और कंटिन्यूसली ऐसा हर एक चीज़, क्योंकि भाई फादर मदर बहुत वरीड थे कि हमारे बच्चे को हमको पहुंचाना है। कैसे कैसे करके तीन चार दिन के अंदर जाकर वो बच्ची वहाँ पहुंच पाई है, और वहाँ जाके बिल्कुल ठीक,
उसके बाद कभी दिक्कत?
आराम से। मतलब फिर तो आप उसको एक छोटी सी टॉय साइकिल पे बैठा दीजिए, वो उस पर भी आराम से घूम रही है, कोई वजन नहीं है उसमें। तो बाबा ने ही हमें बताया कि लगभग इसके अंदर 300 किलो के लगभग इसका वजन है इस समय, और इसके अंदर छः जिन हैं,
छह जिन।
छः जिन हैं।
बताओ।
और जब निकाला गया, सारी चीज़ें कराई गई, उसका सारा जब शुद्धिकरण हुआ, उस बच्चे के अंदर से सब मुक्त हो गया, तब फिर जब वो वापस आई, आप पहले वाली बच्ची और बाद वाली बच्ची को देखिए, आप कह ही नहीं सकते ये दोनों एक।
तो शक्ल वाइज शक्ल ही बदली थी या जैसे आप कह रहे हो पतला ही था?
शक्ल कुछ नहीं बदली, शक्ल कुछ नहीं बदली थी, बिहेवियर।
अच्छा,
<clears throat> पहले आप उसको टच नहीं कर पा रहे थे बच्चे को, अब आप आराम से खेल रहे हो उसके साथ, वो आपसे बातें कर रही है, आपकी गोद में बैठी है। तो चीज़ें बहुत खतरनाक होती हैं, बहुत ज़्यादा खतरनाक होती हैं। मेरे अपने घर का इंसिडेंट है,
आपके घर का क्या है?
हमारे घर के अंदर लगातार तीन यंग डेथ हो गई।
अनटाइमली डेथ जिसको कहते
हाँ, तीन अचानक।
बिफोर मैरिज या आफ्टर मैरिज?
आ, ये बेसिकली मेरे हस्बैंड के ब्रदर थे और दो सिस्टर्स थी।
अच्छा।
जिसके बाद वो फिर इन चीज़ों में आ गए कि अब अब तो मैं इन चीज़ों पे काम करूँगा ही करूँगा, क्योंकि ना जाने मेरे ऐसे कितने मेरे जैसे लोग होंगे जो अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट ही नहीं कर सकते, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है कि क्या चीज़ है।
उनके साथ हुआ, ठीक, एक साथ with in a few months तीनों की डेथ हो गई। जो उनके दादाजी थे मेरे हस्बैंड के, वो गांव गए, वहाँ जाके उन्होंने बड़े बुज़ुर्ग लोगों को ढूंढा, उनसे बात की, तो पता चला जी आपके घर पे तो बहुत कुछ किया कराया है।
मैम तब आप नहीं थे इस फील्ड में, आप भी आप भी नहीं करते थे?
सबने, मैं नहीं करती थी, और ढूंढा, सब पता किया, सारी चीज़ें हुई, तो पता चला जी कि आपके घर पे किसी ने बहुत सॉलिड कर रखा है जिसका ये इफ़ेक्ट आया है,
Black magic.
Black magic. तो एक बहुत विद्वान पंडित या तांत्रिक कह लीजिए आप, बहुत विद्वान तांत्रिक थे, उनको बुलाया गया। अब उनकी स्थिति कैसी कि वो बिल्कुल मरना अवस्था में, एकदम मरण अवस्था में, उनको जैसे तैसे ले आया गया पकड़ पकड़ के कि भैया आप चलिए, आपके बिना तो कोई देख ही नहीं पाएगा, कौन करेगा। उन्होंने अंगूठा पकड़ा उनके दादाजी का और उन्होंने कहा ये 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 है जिसके थ्रू आपके घर पर ये ये चीज़ें आई हैं, बाकायदा नाम बताकर, बाकायदा नाम बताकर कि ये नाम है, इसने ये करा है, ये नाम है, इसने ये करा है, ये नाम है, इसने ये करा है, और अनगिनत चीज़ें निकल के आई।
अच्छा,
और जो मेन चीज़ थी जो निकल के आई वो वो ऐसी चीज़ थी जिसका कोई तोड़ ही नहीं था। और सुनने में बड़ा अजीब लगेगा, उसको सिर्फ एक ही चीज़ से समाप्त किया जा सकता है कि उसे कोई अपने ऊपर ले ले, यही उसका एक तरीका होता है। और वो इतनी पावरफुल चीज़ होती है कि सबसे पवित्र नदी जो है गंगा मानी जाती है, और ऐसा माना जाता है कि गंगा जी के ऊपर से ऐसी चीज़ें ट्रांजिट नहीं कर पाती। वो उनको भी लांघ गया था।
क्या क्या ये कहते हैं इस एंटिटी को?
चमरदेव।
चमरदेव। अच्छा।
और वो बाल अवस्था में पता लगा कि इन्हीं के घर में कोई बहुत सालों पहले कोई शादी थी, उसके अंदर कोई काम, पहले तो वो बंधुआ मजदूर टाइप के होते थे ना, खरीद के ले आते थे, तो वो कोई बहुत छोटे बच्चा था, वो बंधुआ मजदूर था, घर के अंदर शादी थी, शादी के बीच में ही उसकी डेथ हो गई। डेथ हो गई तो जो घर के बड़े बुजुर्ग वगैरह थे उन्होंने उसको अवॉइड कर दिया कि भाई आप रहने दो, इसको छोड़ो, बारात खड़ी है आने को, वो चीज़ें देखो, इसका बाद में किया कर्म करेंगे। वो उस चीज़ से इतना रुष्ट हो गया, इतना नाराज़ हो गया, उसको इस बात पे इतना गुस्सा आ गया कि उसने परिवार के एक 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 जने को पकड़कर खराब करना स्टार्ट कर दिया।
तो बेसिकली वही चमरदेव बन गया।
और वो आप कह रहे हो किसी ने कर भेजा था आपकी फैमिली
वो किसी के ऊपर था फैमिली में, उनको उन्होंने किसी से पता करा, फिर उन्होंने, क्योंकि वो मैं कह रही हूँ ना, वो आप उसको ख़त्म नहीं कर सकते, नष्ट नहीं कर सकते, आपको उसको किसी को मोल ही देना पड़ेगा, मतलब किसी को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि हाँ आ जाओ मैं तुम्हें लेना चाहता हूँ, ऐसे करके।
ने ट्रांसफर कर दिया। हम्म।
तो वो अलग अलग तरीके होते हैं। जो सिस्टर थी छोटी बड़ी वाली, उनको एक किसी ने लड्डू दिया और बोला बेटा तुम ये लड्डू खाओगी? तो उन्होंने कहा हाँ मैं खाऊंगी। बच्ची थी, ज़्यादा बड़ी थी नहीं। लड्डू खाओगी? हाँ खाऊंगी। ये लड्डू तुम लेना चाहती हो, अपनी मर्जी से लेना चाहती हो, ज़बरदस्ती तो नहीं है कि मैं तुम्हें ज़बरदस्ती दे रही हूँ? नहीं नहीं बुआ बिल्कुल नहीं दे रहे हो, मैं अपनी मर्जी से लेना चाहती हूँ, हाँ मैं लूँगी, मुझे दे दो। मतलब उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और उस लड्डू के अंदर वो था।
एक्सेप्ट कर लिया।
इसीलिए कहते हैं घर वाले बाहर के लड्डू वड्डू मीठा वीठा मत खाया करो।
अरे बाबा बिल्कुल नहीं,
अच्छा मैम, फिर वो गए कैसे थे? जैसे I am sorry मुझे बोलना पड़ रहा है, उनका पर्पस सॉल्व हो गया।
उन्हीं नहीं, उनका पर्पस सॉल्व नहीं हुआ। फिर वो जो वृद्ध व्यक्ति थे उन्होंने ये रास्ता निकाला कि भाई ये तो किसी पर जाएगा, तो कोई ऐसा व्यक्ति ढूंढो जिसके खानदान में आगे पीछे कोई ना हो, जिसके आगे पीछे कोई ना हो, और वो अपनी स्वेच्छा से इसे अपने ऊपर ले ले। और अगर वो मर जाता है व्यक्ति, उसका पूरा क्रियाक्रम वगैरह सब अच्छे से हो जाता है, तो फिर ये चीज़ समाप्त हो सकती है। तो बाई चांस लक की बात है, ठाकुर जी की कृपा हो गई कि मिल गया ऐसा व्यक्ति और वो अपने साथ उनको। तो ये तो एक हुए प्रेतराज की सरकार, आ, उनकी सुप्रीम कोर्ट। फिर हम बात करते हैं एक ऐसे मंदिर के बारे में जिस मंदिर का निर्माण भूतों ने किया है।
ये कहाँ पे है?
ये फिजिकली दिख सकता है हमें या वो मंदिर भी है?
जाइए ना या चलिए साथ में।
वो कहाँ पर है?
ये है आपका ग्वालियर के पास, मुरैना के पास Bhooteshwarnath Mandir.
अच्छा,
इसका निर्माण भूतों ने किया है।
और वहाँ मतलब पूजा किसी मतलब किस अच्छा।
शिव जी का टेम्पल है। हाँ, शिव जी का टेम्पल है और उनका जो निर्माण है वो एक रात में भूतों ने किया है।
तो मैम इसके इस बारे में वो जो उस एरिया के लोग हैं वो कहते हैं या फिर कुछ एक प्रमाण भी है? और
प्रमाण भी हैं, वहाँ के लोग भी कहते हैं, और आप जब वहाँ जाएंगे तो आपको वो एनर्जी वहाँ समझ में आएगी।
मतलब वहाँ मोस्टली नेगेटिव एनर्जीज है।
नेगेटिव एनर्जी नहीं, देखिए वहाँ जो एनर्जी है ना वो ऐसी है कि वो एक सामान्य रूप से संभालना हर किसी के बस का काम नहीं है।
हम्म।
तो वो समझ में आती है जब आप उस फील्ड के व्यक्ति हैं, आप उन चीज़ों को टच कर पाते हैं, आपके पास वो यंत्र हैं जिनसे आप पता कर सकते हैं कि ये यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो किस लेवल की हैं, सात्विक है या इस ऐसी भूत प्रेत ये वाली योनि की हैं, तो आपको पता चलता है कि यहाँ है तो कुछ गड़बड़, लेकिन वो सब भी तो शिव जी के ही गण हैं और उन सबको कंट्रोल करने के लिए महादेव स्वयं वहाँ विराजमान है।
अच्छा। हम्म।
तो अरिष्ट किसी का नहीं होता, लेकिन हाँ उस जगह का निर्माण और वो जिस तरीके से बना हुआ मंदिर है वो एक मनुष्य के लिए बनाना तो इम्पॉसिबल है।
तो वहाँ पे लेकिन नॉर्मल इंसान नहीं जाते यूजुअली?
जाते हैं, हाँ हाँ आराम से जाते हैं।
जाते हैं।
बट मैम कहते हैं ऐसी जगहों का प्रसाद घर पे नहीं लाना चाहिए।
नहीं लाना चाहिए।
नहीं लाना चाहिए, उसको वहीं परिसर में ही आपको ख़त्म कर देना चाहिए।
या खा ग्रहण भी नहीं करना चाहिए?
ग्रहण तो कर सकते हैं, जब मेहंदीपुर बालाजी हैं, अब वहाँ का प्रसाद तो ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन उनका जो रेंज है, उनका जो दायरा है, उससे बाहर आप पानी की एक बोतल भी नहीं ला सकते,
हम्म।
वरना फिर आपके साथ कोई ना कोई चला आएगा। मेरी फ्रेंड के हस्बैंड ले आए थे गलती से, तो उनके साथ सच में आ गई थी।
मैम क्या हुआ था एक बार अ, बताओ।
वो उनको पता नहीं था, उनको किसी ने विचलित कर दिया, तो वो क्या है कि वहाँ से पानी ले आए, बोतल पानी की, हाँ बालाजी से।
बालाजी से।
और जैसे अपना होता है, अपन जा रहे हैं तो अपन सोचते हैं ट्रैवलिंग में एक बोतल रख ही लेते हैं पानी की खरीद के, तो उस क्षेत्र से वो बाहर ले आए। अब उसके बाद उनको एक लेडी दिखने लगी हर रोज़ रात को,
अच्छा।
और वो इतने परेशान हो गए, इतने परेशान हो गए, फिर हार के उन्होंने एक दिन कॉल किया मेरे यहाँ पे कि ऐसी ऐसी बात है और ये भ्रम नहीं है, एक दिन का भ्रम होगा, दो दिन का होगा, तीन दिन का होगा, रोजाना यही चीज़ें हो रही हैं, तो ये भ्रम नहीं है। तो उनसे पूछा कि भाई आप रिसेंटली अभी क्या किया आपने ऐसा, क्योंकि ये चीज़ें ना कभी भी ऐसे नहीं आएंगी आपके साथ, कोई ना कोई आपकी तरफ से चीज़ें गड़बड़ हुई होंगी तभी आपके साथ आती हैं, वरना ये आपको कभी नहीं छेड़ते, इनके अपने बड़े सिद्धांत होते हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं मेहंदीपुर बालाजी जाके आया, फिर भी मेरे साथ ऐसा हुआ। मैंने कहा मेहंदीपुर बालाजी से कुछ लेकर आए? बोले हाँ बस पानी की बोतल लेके आया। मैंने कहा गड़बड़ कर दी। मैंने कहा वापस जाइए साहब, प्रसाद चढ़ा के आइए, वहाँ रहिए, बाबा को सॉरी बोलिए, सब करिए, क्रिया होती है वो पूरी क्रिया करके आइए।
मैम अ, थोड़ा ना उस मंदिर के बारे में और बताइए, मैं जानना चाहता हूँ। जो आपने बोला कि भूतों ने ही बनाया, आप कह रहे हो वो एक मनुष्य नहीं बना सकता, तो क्या उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अजीब है, बहुत बड़ा है?
सीमेंट नहीं लगा उस मंदिर पे, उस पे सीमेंट नहीं है, पत्थर के ऊपर पत्थर रखकर टिका हुआ मंदिर है वो।
अच्छा।
किसी भी मनुष्य के लिए पॉसिबल ही नहीं है इस तरीके से बना पाना।
और ये कितना पुराना बताया जाता है मंदिर?
बहुत पुराना, 200-300 साल पुराना,
अच्छा।
मैम अ, एक और टेंपल है मध्य प्रदेश में ही अ, जहाँ पर जिसके बारे में हमें लेटली अभी रिसेंटली नाम पता चला, जैसे आपने कामाख्या देवी टेंपल बताया, वहाँ एक चौंसठ योगिनी टेंपल है, तो वहाँ पे भी लोग बहुत सिद्धि करने जाते हो,
चौसठ योगिनी टेम्पल, बहुत सिद्धि करने जाते हैं, तंत्र का गढ़ माना जाता है वो भी।
उसके बारे में कुछ बताओ।
वो भी आ, पहली बात तो चौसठ योगिनियों का मतलब हो गया एक ऐसी सिद्धियाँ, एक ऐसा पूरा का पूरा हमारे जीवन की ब्लेसिंग्स, एक ऐसी गॉडेस जिनके थ्रू हमको बहुत कुछ प्राप्त हो सकता है, हर तरह की चीज़ें प्राप्त हो सकती हैं। तो सिद्धियों में सबसे बड़ी सिद्धियाँ यही हैं चौसठ योगिनियाँ। उनका मंदिर और एक ही जगह पे व्याप्त मंदिर, तो वो तो गढ़ हो गया आपके लिए परम शक्तियों का। वहाँ जाकर जब तंत्र की या किसी भी सिद्धि की साधना की जाती है तो वो तुरंत सिद्ध हो जाती है। देखो मंदिरों का मतलब क्या होता है, एक ऐसी जगह, एक ऐसी डिवाइन पावर जहाँ जाकर नॉर्मली जो और जगह काम नहीं हो रहा वहाँ जाकर आपका वो काम तुरंत सिद्ध हो जाए।
मंदिर वो जगह है और जगह से वहाँ का ऑरा बहुत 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 ज़्यादा होता है, मंदिर वो जगह है, ठीक। अब बहुत सारी ऐसी जगह हैं जैसे तारापीठ,
ये कहाँ पर है?
ये आपका वेस्ट बंगाल में है, ठीक है, माँ तारापीठ। वो तो अपने आप में इतनी बड़ी शक्ति का गढ़ है कि वहाँ पर बैठकर अगर आप साधना करते हैं, पूजा करते हैं, अगर वहाँ पर बैठकर आप अपनी किसी भी चीज़ को सिद्ध करने की कोशिश करते हैं तो तुरंत माँ का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो जाता है।
मैम जब हम ये टर्म यूज़ करते हैं कि वो सिद्ध हो गए या आपको सिद्धि प्राप्त हो गई, उसके बाद आपकी बॉडी में या आपके साथ क्या चेंजेस वो फील होते हैं कि आपको लगता है हाँ मैंने मेरी सिद्धि पूरी हुई? क्या क्या ऐसी एनर्जी बढ़ जाती है, क्या दुन मतलब होता क्या है?
एनर्जी लेवल बहुत बढ़ जाता है, बहुत हाई हो जाता है आपका एनर्जी लेवल, और आपको ना चीज़ें अपने आप इंट्यूट होने लगती हैं, आपका संपर्क सधने लगता है। एक तरीके से अगर मैं बोलूं तो आप पहले चल रहे थे वन जी में, अब आप आ गए फाइव जी में।
जंप मारा सीधा।
बट मैम फाइव जी में आने का मतलब भी मैं आपने कोई सिद्धि करी है?
नहीं, मैंने तो ठाकुर जी सिद्ध करे,
पर मैं वही पूछना चाह रहा हूँ कि क्या वो मन पढ़ लेते हैं या वो क्या ऐसा ऐसा वो क्या कर सकते हैं अलग, क्या
कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी।
जैसे कि मतलब क्या?
जैसे कि क्या, अब सपोज करिए कि मैंने आपके यहाँ पर पैर रखा, ठीक, और मैंने यही पैर रखकर आपको ये बता दिया कि आपका घर जो है ये किसी शमशान के ऊपर बना हुआ है
हम्म
हम्म।
और मुझे नहीं पता कि क्या ये सच है। जब निकाला गया, खोदा गया तो पता चला कि बहुत सालों पहले यहाँ पर शमशान घाट हुआ करता था, ये बात सत्य है।
हम्म।
एक ऐसी हिडन चीज जो किसी को नहीं पता, वो जब आपको प्राप्त हो गई, आपको उस चीज के बारे में ज्ञान प्राप्त हो गया, आप समय से बहुत पूर्व और समय से बहुत आगे तक की जब चीजें देख पाने के लिए सज हो जाते हैं, सक्षम हो जाते हैं, तो इसका मतलब आपके अंदर की पावर्स बहुत बढ़ गई।
बट अगर इन मंदिरों पे अगर सिद्धि लेने के लिए जाते हैं तो प्रक्रिया तो सेम रहती होगी अदरवाइज
नहीं, सिद्धियां भी तो कितने तरह की होती हैं।
नहीं। जैसे मान लो आपने बोला कि अगर इन मंदिर पे जाके सिद्धियां प्राप्त करते हैं तो एक बार में प्राप्त हो जाती है, तो मैम वो जो प्रक्रिया होती है उन मंदिरों पे जाके अलग होती है या फिर वो सेम होती है अगर एक सुपरनेचुरल?
सपोज करिए आपने कोई भी एक मंत्र ले लिया, सपोज करिए आपने महालक्ष्मी का मंत्र ले लिया, या आपने गणेश जी का कोई मंत्र ले लिया, या आपने शिव जी का कोई मंत्र ले लिया, ठीक है। आप उस मंत्र का जाप एक तो अपने घर में बैठकर कर रहे हैं, एक आप जाकर किसी सिद्ध स्थान पर कर रहे हैं। तो आप अपने घर में बैठकर जब उसके लाख या सवा लाख जाप करते हैं तब जाकर आपको उसका वन परसेंट अर्न होता है, आप उसका एक परसेंट प्राप्त कर पाते हैं।
और वहां पर जाकर अगर आपने दो माला जाप भी कर लिया तो वो तुल्य हो गया किसके? आपके लाख जाप के।
हम्म।
ग्रहण की रात्रि में जब हम कोई भी पाठ, जब ग्रहण लगा होता है तब हम कोई भी मंत्र करते हैं, कोई भी सिद्धि करते हैं, तो वो तुरंत सिद्ध कैसे हो जाती है? अमावस्या की रात में कैसे सिद्ध हो जाती है? दिवाली की रात्रि पे कैसे सिद्ध हो जाती है? होली की रात्रि पे कैसे सिद्ध हो जाती है? शिवरात्रि की, जन्माष्टमी की रात्रि पे कैसे सिद्ध हो जाती है? इसका मतलब ये होता है कि उस जगह का फोर्स, उस जगह की एनर्जी लेवल जो उस समय है वो इतना हाई है कि आप नॉर्मली एक परसेंट काम करके जो चीज़ धीरे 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 करके सौ दिन में अर्जित करेंगे, उस एक घंटे के अंदर आप वो चीज़ तुरंत दस हजार गुना प्राप्त कर लेंगे।
और मैम वैसे सिद्धि और वरदान सेम ही होता है या कुछ फर्क होता है इन दोनों में?
बहुत फर्क होता है।
क्या डिफरेंस क्या रहता है?
सिद्धि का मतलब होता है आपने किसी चीज को, एक चीज के पीछे पूरी साधना की, पूरा नियम, पूरा संयम, आपने उसको पूरी तरीके से साधा। जब हम अपने शास्त्रों के अनुसार किसी भी पाठ को करने जाते हैं तो उस पाठ को करने के अलग-अलग नियम होते हैं, तो हमें उन नियमों के अंतर्गत काम करना पड़ता है। जैसे कुछ सिद्धियां ऐसी होती हैं जिसके अंदर आप कोई भी वस्त्र धारण नहीं कर सकते, सिवाय एक लंगोट के आप कोई और वस्त्र धारण नहीं कर सकते, ठीक है। आपको नग्न अवस्था में ही वो पूजा करनी पड़ेगी। बहुत सारी सिद्धियां ऐसी होती है जो आपको कमर तक पानी में खड़े रहकर ही प्राप्त होंगी,
ओ।
ठीक है। कुछ सिद्धियां ऐसी होती हैं जिसके अंदर आपको एक ही मुद्रा के अंदर बैठकर ही वो पाठ करना है, एक स्थान पे ही बैठ के पाठ करना है, आप वहां से हिल नहीं सकते। बहुत सारी ऐसी पूजाएं होती है जिसके अंदर आप कहीं और का पानी भी नहीं पी सकते, आपने जिस स्थान का पिया है वहीं का पानी पियेंगे, वहीं बैठकर आप सिद्धि करेंगे।
हम्म।
अगर आपने जगह परिवर्तन कर दी, स्थान परिवर्तन कर दिया, तो आपकी वो चीज भंग हो गई, फिर वापस से रीस्टार्ट करो,
फिर रिस्टार्ट करो।
अच्छा।
ठीक है। तो साधना के अंदर नियम संकल्प बहुत ज्यादा होते हैं, बहुत ज्यादा, तब जाकर वो चीज सिद्ध हो पाती है।
और अगर मैम
इसको आपको एकांत में करना होता है। साधनाएं आप कभी भी सबके सामने नहीं कर सकते, आपको एकांत में करना होता है। इनकी हर एक साधना की अपनी पर्टिकुलर एक कलर्स कॉम्बिनेशन, एक आपके जो चीज़ें वस्तुएं भेंट करते हैं, वो सब चीज़ें जो होती हैं वो आपकी एक प्री डिसाइडेड होती है कि आप यही करेंगे। जैसे बहुत सारी पूजाएं ऐसी होती है जिसके अंदर अगर आपने पहले दिन एक एप्पल खा लिया तो आप जितने दिन मंत्र जाप कर रहे हैं आपको उतने दिन एक ही एप्पल खाकर उस मंत्र जाप को पूरा करना है। अब आप, आपको भूख लग रही है, आप कितने भी परेशान हो रहे हो, आपका ब्लड प्रेशर चढ़ रहा है, आपकी डायबिटीज हो रही है, वॉट एवर इट इज, आप दूसरा एप्पल नहीं खा सकते या एक केला और साथ में नहीं खा सकते।
तो साधना इतनी इतनी स्ट्रांग होनी चाहिए और साधना करने के लिए आप भी इतने अपने आप में स्ट्रांग होने चाहिए। साधना बच्चों का खेल नहीं है, साधना करना इतना आसान नहीं है। साधक जो होता है, जो साधना करता है, उसकी तप इतना इतना बड़ा होता है कि उसके आप औरे में भी उस समय नहीं जा सकते।
हम्म।
तो साधना जब हम किसी को कहते हैं कि ये साधक है, ये साधना कर रहा है, तो उसका जो जोन होता है, उसकी जो चीज़ें होती हैं, इतने नियम संयम है, इतने नियम संयम है जो आप और हम तो सोच ही नहीं सकते।
मैम वैसे अगर किसी ने सिद्ध करा हुआ है किसी भी पावर को, तो वो ऐसे कैमरे पे तो कभी नहीं आएंगे ना, कभी बोलेंगे भी नहीं उस बारे में। ओपनली बात करते हैं लोग इस बारे में।
पता नहीं, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है या उनकी सिद्धि पे डिपेंड करता है कि वो उनको अलाउ करेंगी या नहीं करेंगी। अगर उनकी सिद्धि उनको कहती है कि हाँ मैं तुम्हारा साथ दे रही हूँ, तुम जाओ, तुम्हें प्रोटेक्ट कर रही हूँ, तो करेंगे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, वैसे ज़्यादातर लोग नहीं आते, नहीं आते, क्योंकि क्या होता है कि ये जो चीज़ें होती हैं, अगर आपसे भी पावरफुल कोई आ गया तो वो एक मिनट के अंदर इसको क्षीण कर सकता है।
गुप्त ही रखते हैं ज़्यादातर लोग। हम्म।
तो बहुत सारी, अब आपने बात करी वरदान की, वरदान जो है वो आप भक्ति से, ज्ञान से और आप अपने नियमित कर्म से भी प्राप्त कर सकते हो।
नियमित कर मतलब जो आप कर रहे हो
जो नॉर्मल आप पूजा पाठ कर रहे हो, आप नॉर्मल चीज़ें चला रहे हो, आप अपने ईश्वर के साथ जो अपना संबंध बना रहे हो, उससे भी आप वरदान प्राप्त कर सकते हो।
उससे भी।
वो मेजरली भक्ति पे आ गया, वो साधना पे नहीं है।
हाँ, साधना बहुत अलग चीज़ हो गई, वो एक बहुत हाई लेवल चीज़ है जिसके अंदर आपकी योग आ जाता है, योग क्रियाएं आ जाती हैं, योग आसन आ जाते हैं, फिर उसके बाद मंत्र आ जाते हैं, फिर उसके बाद उन चीज़ों को करने का सही तरीका, सही नक्षत्र, सही समय, बहुत सारी चीज़ों को कॉम्बाइन करना पड़ता है, तब एक साधक साधना कर सकता है। आप अपने यहाँ कितने भी ऋषि मुनियों को देख लोगे, आप अपने यहाँ कितने भी पंडितों पुजारियों की बात कर लोगे, कितने भी एस्ट्रोलॉजर्स और इन साधु संतों की बात कर लोगे, आपको ऐसा मिल जाएगा कि उसने ऐसा किया, उसने औरतों के साथ ये किया, उसने फलाना ढिमकाना काम किया, लेकिन आप किसी भी जैनी मुनि के बारे में नहीं सुनोगे कभी।
मैम मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पुट अप करूँ उससे पहले मैं ज़रा ऑडियंस को ये बता दूँ, हमने बड़ी कूल मर्चेंडाइज पहनी हुई है, जैसे दीपक का डिज़ाइन है, I am spiritual, spiritual बातें चल रही हैं, भूतों की बातें चल रही हैं, तो हमारी मर्च है।
और ये वो है कि भाई डरो मत भूतों से, क्योंकि डर है जिम कर रहे हैं।
तो ऐसी कूल हुडीज़, टी शर्ट्स आप भी ले सकते हैं हमारे स्टोर realhitstore.com से। डिस्क्रिप्शन में कूपन कोड भी है जो आप लगा के डिस्काउंट भी अवेल कर सकते हो। जाओ जाके चेकआउट करो। फिलहाल चलते हैं podcast पे वापस। आ, हाँ जी मैम, कुछ और एक मिस्टीरियस चीज़ के बारे में आप बता।
मिस्टीरियस बताने से पहले थोड़े से अच्छे मंदिर के बारे में बता देती हूँ, क्योंकि आपके यहाँ पर मैंने देखा है बहुत यूथ जुड़ा है,
हाँ हाँ हाँ।
हाँ हाँ हाँ,
तो कुछ उनके मतलब के भी मंदिर बता देते। एक हमारे राजस्थान में इश्किया गणेश, इश्किया
इश्किया, जिसको गर्लफ्रेंड नहीं मिल रही वो वहाँ जाए क्या?
जिसकी लव मैरिज नहीं हो रही हो वो वहाँ जाए।
अच्छा।
अच्छा, पर्टिकुलरली लव मैरिज की बात हो रही है वहाँ पे।
हाँ हाँ।
तो हो जाएगी वहां जाते ही फिर लव मैरिज।
चलो फिर ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है।
भाई मेरी तो है ही नहीं कोई, लोंडिया ही नहीं है।
तो इश्किया गणेश जी का मंदिर है। ऐसे ही राजस्थान के अंदर एक मंदिर है टोंक के थोड़ा सा आगे टूवर्ड्स, जब हम कोटा के लिए जाते हैं तब, वो एक बहुत छोटा सा देवी माँ का मंदिर है। और उस मंदिर की विशेषता यह है कि अगर वहाँ पर जाकर आपने अपनी कोई मनोकामना बोली, वहाँ पे पर्ची पे लिखनी पड़ती है वो मनोकामना, वहाँ पर लिख दी, तो जब शाम की आपकी आरती होती है तब माता रानी का फूल अगर आपका गिर गया आपकी अर्जी पे, तो इसका मतलब आपका वो काम होना ही होना है।
अच्छा।
और मैंने बहुत बार लगवाई है और मेरे मतलब मुझे उसका रिजल्ट एकदम हंड्रेड परसेंट मिला है। तो वो एक एकदम छोटा सा मंदिर है जहाँ पर ऐसा आप छोटा सा, मतलब आपको कोई चीज़ बहुत कंफ्यूज करिए कि मेरा ये काम होगा, मैं इस काम में कुछ करूँ या नहीं करूँ, मैं पैसे लगाऊँ नहीं करूँ, मैं ये ज़मीन खरीदूँ नहीं खरीदूँ, आपने अपनी कोई भी अर्जी वहाँ लगाई तो उसके ऊपर फूल गिर जाता है और पता लग जाता है कि आपको करना है या नहीं करना। नहीं गिरा
तुर, तुरंत ही बोलते ही ऐसा होता है या फिर?
मतलब अगर आप शाम को आरती तक रुक गए तो ठीक है, नहीं तो पुजारी जी फिर आपको अगले दिन बता देते हैं।
अच्छा,
और नहीं गिरा तो इसका मतलब आपका काम नहीं होगा, ठीक है। हमारे जयपुर के अंदर गढ़ गणेश, गढ़ गणेश हैं जयपुर के अंदर। उनके लिए ऐसा कहा जाता है कि वो एक ऐसी प्रतिमा है जो कि इतनी सिद्ध है, इतनी सिद्ध है कि वहाँ अगर आप लगातार सात बुधवार चले गए, कोई भी मनवांछित इच्छा बोलकर, कोई भी इच्छा बोलकर, पहले तो आप वो सात बुधवार कर ही नहीं पाओगे, बहुत कठिन है, दुनिया भर की प्रॉब्लम्स आएंगी कि आप वो काम ना कर पाओ। और अगर आपने सात बुधवार कर लिए वहाँ पर, तो आपका कितना भी इम्पॉसिबल काम क्यों ना हो, वो उनकी कृपा से होगा ही होगा।
अच्छा।
ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, चूँकि हम राजस्थान से हैं तो हमें राजस्थान की चीज़ें ज़्यादा पता होती हैं। ऐसे बहुत सारे मंदिर हैं। तो हम रहस्यमयी मंदिरों पे आ रहे हैं। नेक्स्ट मंदिर जो हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो है एक ऐसा मंदिर जहाँ पर फर्श पर सोने से औरतें हो जाती हैं प्रेग्नेंट,
क्या बात कर रहे हो?
फर्श पर सोने से? बट मैम वैसे तो मंदिरों में कोई सोता ही नहीं।
पर उस मंदिर में सोते हैं। <laughs>
बेसिकली अगर वुमेन्स कंसीव नहीं कर रही हैं, वहाँ पे जाके उसको एक तरीके एक तरीके से वहाँ की पूजा क्या कहलाती है, वहाँ लेटिए और फिर
कहने का मतलब है जब साइंस आपको जवाब दे चुकी है तब वो एक ऐसा मंदिर है, हिमाचल में है, आप वहाँ जाइए और वहाँ जाकर आप फर्श पर रात भर सो जाइए।
तो आप बहुत जल्दी अपने घर के अंदर ठाकुर जी का आशीर्वाद प्राप्त कर लेंगे।
अगर बेसिकली कोई भी बायोलॉजिकल इशू चल रहा है बॉडी में, नहीं सॉल्व हो पा रहा है मेडिकली, तो फिर वहाँ पे जाके ये पूजा कीजिए।
तो ये सिर्फ औरतों के लिए या लड़कों के लिए भी, क्योंकि लड़के भी आजकल फेस करते हैं बायोलॉजिकल इश्यूज।
देखिए वो ऐसा है कि कपल ही जाता है वहाँ पे।
अच्छा।
हाँ, कपल ही जाता है वहाँ पर। तो लेकिन ऐसा लेडीज़ के लिए ज़्यादातर कहा जाता है कि जो गर्भवती नहीं हो पाती हैं वो वहाँ पर जाकर अगर अपना एक रात सोकर आती हैं तो उनको बहुत जल्दी खुशखबरी मिलती है।
मैम क्योंकि आप एक एस्ट्रोलॉजर भी हो तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ, कईयों का ऐसा होता है कि एस्ट्रोलॉजिकली नहीं हो पा रहा या ऐसा है, तो क्या एस्ट्रोलॉजी के से बढ़कर है ये चीज़ कि किसी में दिक्कत आनी है या कोई प्राप्त नहीं कर सकता वो भी कर ले?
ईश्वर ईश्वर तो हर एक चीज़ से ऊपर है, है ना। एस्ट्रोलॉजी भी कहीं ना कहीं उनका ही एक माध्यम है हमें चीज़ों से अवगत कराने का, उनके द्वारा ही हमें ये आशीर्वाद प्राप्त हुआ है और उन्हीं का आशीर्वाद है कि हम पढ़ पाते हैं, इन चीज़ों पर रिसर्च कर पाते हैं, इसमें कुछ नया नया संशोधन कर पाते हैं। लेकिन इस दुनिया के अंदर ऐसी अलौकिक शक्ति है ईश्वर, जिसके आगे सब कुछ सब कुछ फेल है। साइंस भी फेल है, एस्ट्रोलॉजी भी फेल है, सब कुछ फेल है, क्योंकि जब वो अपने पर आ जाते हैं और अपनी कृपा बरसाते हैं तो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो होना असंभव है। और इसका सबसे बड़ा प्रमाण यह है कि हम आज इस तरीके से जीवित हैं, ये भी कहीं ना कहीं उनका ही हम पर आशीर्वाद है, वरना क्या पता ये दुनिया ही ना होती तो आज हम बैठ के इस तरह बात ही ना कर रहे होते। तो ईश्वर से बड़ी तो कोई शक्ति नहीं है, वो तो एकदम सुप्रीम से भी ऊपर सुप्रीम पावर है और चमत्कार होते हैं। और आपने जैसे बताया तो इसी बात पे मुझे एक और मंदिर याद आ गया, जो लोग बहुत तर्क वितर्क कुतर्क करते हैं उनके लिए भी ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। ज्वाला माता के यहाँ गए हो कभी?
सुना है।
थोड़ा सा घूमना चालू करिए, सत्य पता लगेगा, दुनिया में बहुत कुछ है। ज्वाला माता मंदिर जो है वो एक ऐसा मंदिर है जहाँ पर सिर्फ एक लौ जल रही है और उन्हीं की पूजा होती है। ठीक, चलिए, बहुत सिद्ध पीठ है, बहुत सिद्ध। एक ऐसा समय आया जब वहाँ पर एक भक्त उनके हुए जिन्होंने अपने आप में मतलब ये चीज़ लोगों को अवेयर करना स्टार्ट किया कि माता से बड़ी कोई शक्ति नहीं है, कोई भी शक्ति नहीं है। तो उस समय शासन चल रहा था अकबर का, ठीक। अकबर के कान में ये बात पड़ी, उन्होंने उनके काफिले को रोक दिया।
अच्छा।
उन्होंने कहा कि नहीं, अब आप नहीं जाओगे, आप यहीं रुक जाओ, ठीक है। और उनका जो घोड़ा था उसकी गर्दन काट दी गई और उन्होंने कहा तुम बहुत मानते हो अपनी माता को, तो जाओ इस घोड़े की गर्दन वापस से जुड़वा दो।
और वो माँ के दरबार में गए और उन्होंने ये काम कर दिया,
जुड़ गई।
जुड़ गई। अकबर ने जब सुना तो उन्होंने कहा इसका मतलब कोई बहुत बड़ी शक्ति है। वो बहुत भारी एक माँ के ऊपर एक ना वो छतर चढ़ता है, वो एक बहुत भारी छतर लेके माँ के दरबार में पहुंचा सोने का, और जाकर बड़े घमंड के साथ बोला कि हे महामाई, तेरे बहुत भक्त होंगे लेकिन मुझ जैसा भक्त कोई ना होगा।
छत्र, हाँ।
देख मैं तेरे लिए कितना महंगा और कितना भारी सोने का छतर लेकर आया हूँ। माँ ने उस छतर को ऐसी धातु में बदल दिया जिसे आज तक कोई नहीं बता पाया कि ये एग्जैक्टली है क्या। आज भी है, आप जाइए, आज भी वहाँ परिसर में रखा हुआ है वो, और आज तक पता नहीं है किसी को कि वो धातु क्या है, कहाँ से आ गई वो धातु, कहाँ से निजात हो गई।
वो सेम।
तो देखिए, शक्तियों पर तो उंगलियां हम उठा ही नहीं सकते हैं।
बिल्कुल।
हम एक कदम अगर चल पा रहे हैं, एक सांस के बाद दूसरी सांस ले पा रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं हमारे ऊपर कोई बहुत बड़ी अलौकिक शक्ति है। ईश्वर न जाने किस किस रूप में हमारे साथ विद्यमान है, इसीलिए हमारी ज़िंदगी हम बहुत सुचारू रूप से अच्छी से काट पा रहे हैं। हमें तो पता ही नहीं कि हम कितनी अनगिनत चीज़ों से बचे हुए हैं, हमें मालूम ही नहीं है।
सही बात है।
अच्छा, बहुत नॉर्मल सा एक क्वेश्चन पूछती हूँ आप लोगों से। हमारी एस्ट्रोलॉजी ऐसा कहती है कि जब जब बहुत मुसीबत आ जाती है, जब जब बहुत ज़्यादा ज़िंदगी के अंदर पीड़ा आ जाती है, तब सिर्फ आपका एक ग्रह है जो आपको बहुत प्रोटेक्ट करता है और आपको बचाने का काम करता है। अगर वो अच्छा हो जाएगा तो आपकी नेगेटिविटीज़ या आपकी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं वो कई हद तक समाप्त होने का आपको रास्ता मिल जाएगा। और वो ग्रह जो है वो है आपका जुपिटर यानी कि गुरु, ठीक है, ये हम एस्ट्रोलॉजर्स कहते हैं। अगर मैं इसको अध्यात्म से कहूँ तो हमेशा ऐसा कहा गया है कि जो मनुष्य है उनको संभालने का जो काम है वो ईश्वर करते हैं। ब्रह्मा विष्णु महेश ये तीनों मिलकर हमारी हमेशा ज़िंदगी को सुचारू रूप से चलाने का कार्य करते हैं और इसमें देवियां इनका साथ देती हैं, इनकी शक्ति बनकर, ऐसा ही हम मानते हैं। और ये क्या है, ये भी अपने आप में गुरु, ठीक है, Jupiter, English name Jupiter, Hindi में गुरु। अगर हम अध्यात्म की बात करते हैं, अगर हम गुरु की बात करते हैं, अगर हम ब्राह्मण की बात करते हैं, तो एस्ट्रोलॉजी में हम इज इक्वल टू क्या कहेंगे, जुपिटर। अगर हम बात करेंगे ज्ञान की तो हम इज इक्वल टू क्या कहेंगे, जुपिटर। अगर हम बात करेंगे धर्म की तो हम इज इक्वल टू क्या कहेंगे, जुपिटर। यानी कि हमारी लाइफ में अगर हमें कोई चीज़ सेव कर रही है तो जुपिटर इज इक्वल टू धर्म इज इक्वल टू ज्ञान इज इक्वल टू अध्यात्म, यही सारी चीज़ें मिलकर हमें सेव कर रही हैं, ठीक है। साइंस क्या कहती है, पृथ्वी कब की नष्ट हो गई होती, कब की नष्ट हो गई होती अगर जुपिटर पृथ्वी की तरफ आने वाले उल्का पिंडों को अपनी तरफ खींच ना लेता।
हम्म।
ये साइंस कहती है। कौन आगे है? कौन आगे? <laughs>
हम आगे हैं, सनातन धर्म आगे है सबसे ज्यादा।
अब आगे। यस।
<laughs>
तो देखिए हर चीज घुमा फिरा के वही आ जाती है और फिर मैं बोलती हूँ
ओरिजिन तो मैम देखो हम ही है, ये तो हमें पता चल गया, ओरिजिन हम है।
हम हैं। <laughs>
हमसे चोरी होती है चीजें, चोरी नहीं इंस्पायर कह लो, चोरी क्या कहें।
हाँ, हमसे सीख सीख के जा रहे हैं, हमारे स्टूडेंट हैं, कोई बात
पर फिर भी अब ले रहे हैं हम वापस, आ रही है ताकत ना थोड़ी, लोग और जागरूक हो रहे हैं इस।
बहुत आ रही है। और मैं आजकल यंगस्टर्स में देख रही हूँ एक बहुत ज़बरदस्त चेंज आ रहा है कि वो अपनी चीज़ों को बहुत डेप्थ में जाकर जानने के लिए उत्सुक हो रहे हैं और उसकी वैल्यू भी समझ रहे हैं और उसको फिर फैला भी रहे हैं, अच्छी से उसको लोगों के सामने ला रहे हैं, मार्केटिंग कर रहे हैं अलग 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 तरीकों से।
हम्म। सही बात है।
तो इट्स वेरी गुड. शायद इसीलिए मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हम अभी भी और लंबे सालों जीने वाले हैं।
<laughs>
<laughs> मैम और कुछ मिस्टीरियस कुछ
बहुत सारे मंदिर हैं जैसे कि
अ, उस पे आप एक पेड़ बता रहे थे, मंदिर तो चलो है ही, वो तो देवताओं का
नरभक्षी पेड़।
नरभक्षी पेड़
नरभक्षी पेड़, नरभक्षी पेड़ वैसे अगर आप नॉर्मल उस पर बात करेंगे तो अफ्रीका के जंगलों में बहुत सारे नरभक्षी पेड़ हैं जो कि कीट मकोड़े, छोटे छोटे जानवर इनको ग्रहण कर लेते, खा लेते हैं। लेकिन हमारे हिंदुस्तान के अंदर भी बहुत सारे ऐसे नरभक्षी पेड़ हैं जो मनुष्य को ही खा जाते हैं,
क्या जिंदा इंसान को खा?
जिंदा इंसान को खा लेते हैं।
कहाँ होते हैं ऐसे पेड़?
ऐसा कहते हैं कि ये चल सकते हैं।
अच्छा।
हाँ, ऐसा बोला जाता है कि ये चल सकते हैं। ऐसा कहा जाता है कि ये एक स्थान पर कभी भी नहीं रहते, इनकी जड़ें एक स्थान पर कभी नहीं फैलती, ये चलते हैं, ये मूव कर लेते हैं।
और ये इंसान को खाते क्यों हैं, मतलब क्या पर्पस क्या है इनका?
अगर मैं आपको हमारे उसके हिसाब से बात करूं, एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से या हमारी चीज़ों के हिसाब से बात करूं, तो उसके अंदर लॉजिक ये है कि ऐसा कहा जाता है कि भूत प्रेत ये जो चीज़ें होती हैं, ये जो योनियाँ होती हैं, ये जब मनुष्य पे अपना कब्जा नहीं कर पाती तो ये पेड़ों पे कर लेती हैं। जैसे कि कहते हैं ना भूतों, ये पीपल के पेड़ पे भी भूतों का वास होता है, ऐसा कहते हैं।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
इसी प्रकार से बहुत सारे ऐसे पेड़ होते हैं जिनके ऊपर ये कब्जा कर लेती हैं।
ओह।
और उसके अंदर जब ये बहुत सारे समाहित हो जाते हैं तो इनकी शक्तियाँ अपार हो जाती हैं।
हम्म।
फिर ये उस जो पेड़ है उसको ये अपने तरीके से रोटेट कर सकते हैं, मतलब चला सकते हैं, किसी को भी पकड़ के अपने अंदर।
पूरा तेरी ये तो नई चीज सुनी है मैम बहुत यार।
<laughs>
ऐसे ही प्रेत बेल होती है,
प्रेत बेल,
प्रेत बेल होती है। ये आपको बेसिकली ऐसी जगहों पे मिलेगी जो बहुत घने, बहुत घने जो जंगल होते हैं, वहाँ आपको ऐसी चीज़ें मिलेंगी। ये जो प्रेत बेलें होती हैं ये क्या करती हैं, आपको पकड़कर कैद कर कर आपके ऊपर लिपट जाती हैं और फिर उसके बाद में ये आपको अपने अंदर समाहित कर लेती हैं, आपकी बॉडी भी नहीं मिलने वाली।
ये मूवीज में देखा एक,
हाँ, मूवी में तो ऐसा होता है कि बेल आके पैरों में बंध गई, फिर बंदा उल्टा लटक गया।
और फिर आप छुड़ा नहीं पा रहे। हाँ, पर एक हॉरर मूवी में देखा, पर ये नहीं पता था कि ऐसा असलियत में भी होता है।
ये असलियत में भी है, लेकिन चूंकि वही बात है कि ये इतनी ज़्यादा अंदर जाके चीज़ें बनी हुई हैं कि आप इनको जब पकड़ने जाएंगे या आप इनकी किसी तरीके से फ़ोटो वगैरह लेने जाएंगे तो आप ले ही नहीं पाएंगे, क्योंकि ये चीज़ें आपको इतना टाइम ही नहीं देंगी।
और ये कहाँ पे लोकेटेड है मैम?
ये मूव होते हैं, ये एक जगह कभी नहीं रहते, बहुत सारी ऐसी जगह हैं।
इंडिया में है।
हाँ है,
तो ये घने ही जंगलों में जहाँ पे आम आदमी नहीं जा सकता।
घने ही जंगलों में नहीं जा सकता, वहीं आपको मिलेंगे। और जब आप वहाँ के जाके लोगों से बात करेंगे, वहाँ के पर्टिकुलर लोगों से, लोकल लोगों से, आदिवासियों से जब आप ये चीज़ें जानेंगे तो वो आपको बताएंगे हाँ हैं, होती हैं। अफ्रीका के जंगलों में भी पाई गई हैं, वहाँ की भी बहुत सारी कहानियाँ हैं।
मैम अफ्रीका में वैसे कहते हैं ब्लैक मैजिक भी बहुत होता है, वहाँ मार्केट्स हैं जहाँ पे।
भयंकर होता है वहाँ पे, न जाने क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं वहाँ पे।
हाँ, तो क्या वो सिमिलर अपना हमारा जो तरीका है और जो वो है बिलीफ सिस्टम वो सिम
इंस्पायर्ड तो हमसे ही है ना, फिर वही आपका ही डायलॉग मार दूं मैं, <laughs> इंस्पायर्ड तो हमसे ही है, बस तरीका उन्होंने अपना एक नया निजात कर लिया, एक नए तरीके से उस चीज़ पर काम करना चालू कर दिया। तो जब आप किसी चीज़ पर एक्सपेरिमेंट करते हैं तो कुछ तो नया निकाल के ही लाते हैं।
हम्म।
हम जब स्कूल में पढ़ते थे तो हम लोगों ने तो ए फॉर एप्पल पढ़ा, फिर उसका ए फॉर एरोप्लेन आया, ठीक है।
हम्म।
अब ऐसे ही चीज़ें जब चेंज होती गई, चेंज होती गई, तो बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई, तो उन्होंने कहीं ना कहीं उस चीज़ को ट्रांसफॉर्म किया, चेंज किया, कुछ नया जोड़ा उसके अंदर, उसको करने का तरीका अलग कर दिया। तो देखिए ये सारी चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं निकली तो हमारे यहाँ से, रूट्स तो हम ही हैं। तंत्र का एक बहुत बड़ा गढ़ माना गया है शकुनी का मंदिर,
शकुनी वो महाभारत वाले।
पर वो ये नहीं कहते कि वो तो जो ईरान वगैरह वाला री, रीजन है वो है वहाँ पे।
साउथ में है शकुनी का मंदिर, और उसे तंत्र का बहुत बड़ा गढ़ भी माना गया है।
अच्छा, साउथ में कैसे हो सकता उनका मंदिर? मतलब वो तो बिल्कुल ही।
अब कैसे तो पता नहीं, ऐसे तो रावण का मंदिर कानपुर में है, वो कैसे हो सकता है?
हाँ नोएडा में भी है वो तो उनका गांव है।
पर वो तो ठीक है, वो तो वहाँ पैदा हुए हैं, लेकिन
कानपुर में पैदा थोड़ी ना हुए हैं।
हम्म।
कानपुर के अंदर रावण का एक मंदिर है जहाँ पर सिर्फ एक दशहरे वाले दिन वो मंदिर खुलता है और वहाँ उनकी पूजा होती है।
अच्छा।
तो मंदिर तो कहीं भी किसी का भी बन सकता है, मंदिर में तो कोई दिक्कत ही नहीं है होने के लिए। एक अब रावण से जब याद आ गया तो आपको एक और मंदिर के बारे में बताती हूँ।
तो वहाँ पे कैसी,
रावण का एक भाई था अहि रावण।
जो पाताल में रहता था।
अहि रावण का एक मंदिर है जहाँ पर सिर्फ किन्नर जाते हैं, उनसे विवाह करते हैं, एक रात के लिए उनकी दुल्हन रहते हैं और अगले दिन वापस विधवा हो जाती हैं।
ये उनका कल कल्चर में आता है। अच्छा।
पर इससे अचीव क्या हो रहा है?
उनकी परंपरा है कि वो एक रात के लिए उनसे विवाह करती है, फिर अगले दिन वापस से जो है विडो हो जाती हैं। पर वो अहि रावण का ही मंदिर है।
और ये जो आपने शकुनी वाला जो टेम्पल बताया, ये किस तरह की तंत्र विद्या के लिए ज़्यादा फेमस है?
ऐसा कहते हैं कि वहाँ पे बहुत सारी तंत्र विद्याएं सिखाई जाती हैं। वहाँ पे ऐसे लोग मिलते हैं जो वहाँ पर तंत्र विद्याएं सिखाते हैं।
मैम और जो जैसे माँ कामाख्या टेम्पल हो गया या चौसठ योगिनी जो तंत्रों के लिए फेमस है, वहाँ आम लोग भी बहुत जाते हैं। तो ऐसा कहते हैं कि आम लोगों को कुछ प्रिकॉशंस लेने चाहिए, वहाँ किसी की आंख में नहीं देखना चाहिए, या ऐसा कुछ होता है कि आप पे भी कोई कुछ टेस्ट कर सकता है कुछ?
मुझे तो आज तक कभी कुछ ऐसा वहाँ दिखा नहीं। मैं तो सबसे ज़्यादा सिक्योर्ड अपने आप को वहीं जाके महसूस करती हूँ।
अच्छा, बट आम लोगों को वहाँ ध्यान रखना चाहिए, जैसे बालाजी के लिए भी कहते हैं मुड़ के नहीं देखना, या
प्रिकॉशन तो आपको हर जगह रखना चाहिए, वो माँ कामाख्या या कोई और जगह क्या है, वो तो सब जगह रखना चाहिए।
क्या क्या होता है कुछ बता सकते हो?
वो तो आप एक सड़क पे चल रहे हो, अगर किसी को आपका अरेस्ट करना है तो वो वहाँ भी आपका अरेस्ट कर देगा, हो ही जाता है, कर ही देते हैं लोग। आ, आपने कुछ टाइम पहले सुना होगा कि एक ग्रुप निकला था जो घर जाता था और आपके बारे में ऐसा बोलता था कि एक कोई पक्षी का नाम सोच लीजिए, एक कोई पशु का नाम सोच लीजिए, एक कोई फल सोच लीजिए, एक कोई कलर सोच लीजिए। और लेडीज़ जो है वो सोच लेती थी और वो ऑलरेडी एक पेपर पे लिख देते थे, ठीक है। फिर वो पेपर उनको दे के बोलते थे देखा तुमने ये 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 सोचा था। लेडीज़ बड़ा इंप्रेस, इनको कैसे पता लगा ये तो कोई महात्मा है, सिद्ध व्यक्ति है।
हम्म।
बैठा लिया, उनके साथ और बातें करने लगी, और घर की चीज़ें डिस्कस करने लगी, और चीज़ें सामने आ गई। पता लगा वो कुछ पैसे लेके चले गए, हम वहाँ जा रहे हैं, इतने हज़ार रुपए दो, हम तुम्हारे नाम से ये करेंगे, गहने ले गए, बहुत सारी चीज़ें। तो देखिए हर जगह ही लूट है, अगर आप लुटने के लिए तैयार हैं तो।
आप जिस जगह पर गए हैं, जिस आपने शक्ति का आह्वान किया है, आप जिनके साथ अपना मुलाकात करने जा रहे हैं, आप उन्हीं पर ध्यान केंद्रित रखिए ना। आपको कोई अगल बगल से क्या कह के जा रहा है, कोई आपको रोक के कह रहा है प्रसाद ले लो, कोई आपको कह रहा है कि अरे बेटा तुम वहाँ से आए हो ना, तुम ये सोच कर आए हो ना, तो आपको ज़रूरत क्या है कि आप उस व्यक्ति के ऊपर अपनी अटेंशन दें। आप जाइए मंदिर जाइए, माँ के दर्शन करिए, अपने मन की बातें जो है वो माँ को कहिए, वहाँ पे परिसर में बैठिए, पूजा करिए, पाठ करिए और वहाँ से आप अपने घर को खुश खुश वापस आ जाइए। आपको जो दान पुण्य जो करना है आप वहाँ पर अपना अपने मन से करिए और आप वापस आ जाइए। तो कहीं कोई जगह नकारात्मक नहीं है। मैं तो साल में कम से कम, अभी मैं फिर जा रही हूँ पंद्रह दिन बाद, मेरे यहाँ दुर्गा सप्तचंडी के पाठ चल रहे हैं, सौ पाठ होने वाले हैं, तो जैसे ही वो होंगे मैं तो फिर माँ कामाख्या जा रही हूँ। और मैं तो ऐसी अनगिनत जगहों पर जाती रहती हूँ। आप अपना ध्यान, अपनी ऊर्जा, अपनी चीज़ें केंद्रित करके चलिए तो उस पर कभी भी कोई भी हावी नहीं हो पाएगा। हावी इंसान आप पर कब होता है? जब आप उसको मौका देते हैं। आपकी बॉडी जो है ना वो एक खाली बोतल है, समझ लीजिए, ठीक है। अगर आप उसके अंदर ऑलरेडी फिल करके रखेंगे अपनी पावर को, अपने अध्यात्म को, अपने ईश्वर को, अपनी पॉजिटिविटी को, तो वहाँ कोई और क्यों आएगा? भूत प्रेत ये सारी चीज़ें कब आपकी बॉडी में घुसती हैं? जब आप अपनी बॉडी से पॉजिटिविटी को निकाल कर बाहर कर देते हैं और स्पेस कर देते हैं। खाली दिमाग शैतान का घर। तो आप वो खाली कर क्यों रहे हैं स्पेस को? आप उस स्पेस को भरिए ना अच्छी चीज़ों से, पॉजिटिव चीज़ों से, मंत्रों से, चैंट करिए, भजन सुनिए, ईश्वर का नाम लीजिए,
करेक्ट।
है ना। दो तरह के मंत्र होते हैं जब हम किसी के पास जाते हैं, वैसे तो तीन तरह के होते हैं, लेकिन दो तरह के मंत्र होते हैं। जब आप किसी गुरु के पास जाएंगे तो वो आपको दो तरह के मंत्र देगा। एक देगा आपको तारण मंत्र, एक देगा कारक मंत्र। तारण मतलब तार देने वाला मंत्र, जो आप कभी भी कर सकते हैं, असोच अवस्था में भी कर सकते हैं। असोच अवस्था मतलब बिना नहाए, बिना धोए, बिना किसी अवस्था में आप सोते सोते भी कर सकते हैं, है ना। ये वो मंत्र होता है जो आपको गुरु इसलिए देते हैं कि भैया ईश्वर तो हमेशा आपके साथ चलने चाहिए। अब कोई बीमार हो गया, किसी के साथ कोई दिक्कत आ गई, तो वो क्या मतलब वो कुछ नहीं करेगा अपनी उसके लिए, पावर को बढ़ाने के लिए या अपनी चीज़ों को इन्हेंस करने के लिए कुछ नहीं करेगा? करेगा। तब ऐसी अवस्था में भी आप ये मंत्र का जाप कर सकते हैं। हमारा सनातन धर्म तो इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल है कि मैं आपको क्या बताऊं। हर एक चीज़ के लिए फ्लेक्सिबिलिटी है हमारे यहाँ पे। ये नहीं कर सकते ये कर लो, ये नहीं कर सकते ये कर लो। भगवान कृष्ण आपको ज़्यादा टिपिकल लग रहे हैं पूजने के लिए, कोई बात नहीं, गणेश जी को पूज लो, गणेश जी और ज़्यादा आपको ऐसा लग रहा है नहीं कर पाएंगे, भोलेनाथ को पूज लो, भोलेनाथ भी आपको लग रहा है भाई नहीं कर पाएंगे, कोई बात नहीं, आप तो एक काम करो घर में माता जी को पूज लो।
हम्म।
और आपको कोई समझ में नहीं आ रहा तो आप अपने स्वयं के माता पिता को पूज लो।
सही बात है,
हर एक चीज में आपको ऑल्टरनेट दे रखा है। कौन सा धर्म देता है आपको इतना ऑल्टरनेट?
सही बात है।
कोई नहीं देता, सिर्फ हमारा सनातन धर्म दे रहा है। इतने सारे देवी देवता दे दिए आपको, पूज लीजिए जिसकी आपको इच्छा करनी है, जिसको आहन करना है कर लीजिए। और सबको आहन करने का तरीका, सबको प्राप्त करने का तरीका इतना बड़ा है, इतना बड़ा है, इतना बड़ा है, जिस तरीके से कर सकते हैं कर लीजिए। महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के कम से कम करोड़ों उपाय हैं जो मैं आपको बता सकती हूँ। एक महालक्ष्मी को प्रसन्न करने के, कर्जे उतारने के कम से कम लाखों उपाय हैं, प्रेम विवाह करने के लाखों उपाय हैं, पति पत्नी के बीच के कलेश दूर करने के लाखों उपाय हैं। एक छोटा सा वशीकरण करने के लिए एक इलायची से लेकर एक बड़ी से बड़ी चीज, इंद्रजाल जैसी चीज तक पर आपको हर चीज पर सिखा दिया गया कि ये लीजिए, कर लीजिए वशीकरण, ये कर लीजिए ये चीज सिद्ध।
हम्म।
हर चीज के अंदर आपकी फ्लेक्सिबिलिटी क्या है, आपका कंफर्ट जोन क्या है, ये बताइए आप। तो आपके कंफर्ट जोन के हिसाब से आपको चीज बताते हैं। मैं मैं तो सुबह पाँच बजे उठ के पूजा नहीं कर सकता, कोई बात नहीं, रात्रि में बताती हूँ, रात्रि को जाग सकते हो, रात्रि की पूजा लो।
सही बात है।
मैं मैं तो ड्यूटी से दस बजे फ्री होता हूँ, फिर मैं कैसे पूजा करूँ? कोई बात नहीं, मैं रात को डेढ़ बजे की पूजा बताती हूँ।
सारे उपाय हैं।
करने वाले बनो।
इतना बड़ा और इतना फ्लेक्सिबल कोई धर्म नहीं है जितना हमारा है।
सही बात है,
हम तो ब्लेस्ड हैं।
सही बात है।
आप एक एक छोटी सी, यहाँ पर मैं आपको, आप मंदिरों की बात कर रहे हैं, एक छोटी सी चीज़ बताती हूँ। एक ऐसे ही कोई विद्वान व्यक्ति थे और मैं बहुत छोटी थी उम्र में, तो उनको कहीं से मेरे बारे में ज्ञात हुआ। विद्वानों की एक बहुत अच्छी खूबी होती है, वो जिसके अंदर कैपेबिलिटी देखते हैं ना उसकी परीक्षाएं ज़रूर लेते हैं। और परीक्षाएं ऐसी नहीं लेते कि भाई तो ये कुंडली देख के बता इसमें क्या है, ये क्या है, वो क्या है। वो तो उनको पता है कि देख लेगा, क्योंकि थ्योरी देखनी आती ही होगी तभी बैठा हुआ है मार्केट में। वो आए मेरे पास और मुझे कहते हैं, तुम बहुत मानती हो ईश्वर को? मैंने कहा हाँ, मैं बहुत मानती हूँ ईश्वर को। कोई एक देव जिसका तुम मुझे साक्षात्कार दर्शन करा दो, कोई एक भी देव जिनका तुम मुझे साक्षात्कार दर्शन करा दो। मैंने कहा अंकल जी आप कल सुबह आइएगा, मैं आपको साक्षात्कार देव का दर्शन कराऊंगी। बोले पक्का देख लो। मैंने कहा अंकल पक्का मैं आपको कराऊंगी, नहीं कराऊंगी तो मैं अपने ठाकुर जी की सौगंध खा के कह रही हूँ, मैं एस्ट्रोलॉजी करना बंद कर दूंगी, मैं जीवन में एस्ट्रोलॉजी को कभी हाथ नहीं लगाऊंगी, कभी नहीं कहूंगी कि मैं एक एस्ट्रोलॉजर हूँ। बोले साक्षात्कार देव का दर्शन कराओगी? मैंने कहा पक्का कराऊंगी अंकल। भगवान दिखाओगी? मैंने कहा पक्का दिखाऊंगी अंकल।
विश्वास करिए मैं पक्का दिखाऊंगी, आप आइएगा सुबह, मैं आपको पक्का दिखाऊंगी। मेरा सुबह ऑफिस खुलता है दस बजे, वो साढ़े ग्यारह बजे करीब मेरे पास आए, बोले अब दिखाओ, तुमने सुबह कहा था आ जाओ दिखाओ कहाँ है। मैंने कहा चलिए अंकल, मैंने उनको बाहर खड़ा किया, मैंने कहा वो देखिए सूर्यदेव, साक्षात्कार देव। तो इससे बड़ा और क्या प्रमाण दें,
बिल्कुल।
इससे बड़ा और क्या प्रमाण दें आपको कि वो खड़े सामने भगवान, सूर्य भगवान। अब बोलिए, तो बोले मान गए,
हम्म,
मान गए कि तुम सच में ईश्वर को मानती हो, मान गया मैं तुम्हारी बात। तो देखिए हमारा सनातन धर्म तो इतना फ्लेक्सिबल है, इतना फ्लेक्सिबल है, आपको लेना आना चाहिए, ये कला आपके अंदर होनी चाहिए। देने के लिए तो इतना सब कुछ है कि पूछिए मत।
सही बात है।
आप सोचिए कितने हाथ लेकर नारायण खड़े, आपने नारायण का कभी विराट रूप देखा है?
मैं महाभारत में देखा था जब दिखाते हैं अर्जुन जी को।
हाँ,
हम्म।
कितने हाथ, कितने मुख, है ना।
हम्म।
तो आप सोचिए इतने मुखों से, इतने हाथों से आशीर्वाद ही आशीर्वाद बरस रहा है।
बिल्कुल।
आप खड़े हुए उस बरसात के नीचे, बरसात तो हर जगह हो रही है। तो इसीलिए ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ जिन चीज़ों पे बात करते हैं या हम जिन चीज़ों को लेकर चलते हैं इसके अंदर कोई तथ्य नहीं है, तथ्य बहुत है, शायद इसीलिए चर्चाएं हो रही हैं। तथ्य नहीं होता तो चर्चाएं नहीं होती। तो हमें इन चीज़ों पर विश्वास करना पड़ेगा और सबसे बड़ा आधार ही विश्वास है। जहाँ विश्वास है वहीं सत्य सामने आता है और जहाँ सत्य सामने आता है वहाँ ईश्वर साक्षात्कार खड़े होते हैं।
बिल्कुल सही बात। और इसी बात के साथ इस podcast को एंड करते हैं। और भाई मैम की नॉलेज इन्फॉर्मेशन देख के तो आपको मालूम पड़ेगा कितने ऑथेंटिक ये एस्ट्रोलॉजर हैं। तो मैम को आप रीच आउट कर सकते हैं। मैम के सभी कांटेक्ट करने के सभी नंबर्स, इनका Instagram का लिंक, इनकी वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Please go and check it out and reach out to Trishala ma'am. And ma'am जाने से पहले आप कुछ कहना चाहते हैं?
जय श्री कृष्ण।
<laughs> लवली दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा मैम यूट्यूब पे भी कंटेंट बनाते रहते हैं और आप उनके यूट्यूब को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जिनका गोल बटन यहाँ पर स्क्रीन पर आ रहा है। और अ, मिलेंगे आपसे नए podcast के साथ। इस podcast को अगर आपको लगता है कि और लोगों तक ये बातें पहुँचनी चाहिए, बिल्कुल मत रुकना, शेयर ज़रूर करना, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो, ऐसे मज़ेदार podcast यहाँ मिलते रहेंगे। मर्च के बारे में हमने आपको बता ही दिया है, realhit store dot com, बड़े बढ़िया बढ़िया डिज़ाइन है, आप जाकर अवेल कर सकते हो। और अगर आप podcast करना चाहते हो, सोच रहे हो, कुछ भी हेल्प आपको चाहिए हमसे, और बहुत सारे मैसेजेस भी आते हैं कि हमारी हेल्प कर दो, उसके लिए हमने एक कोर्स बनाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वो कोर्स ज्वाइन करके प्री रिकॉर्डेड सेशंस है, हमने अपने सारे सीक्रेट्स खोले हैं यहाँ पर, अ, जो हम जिस तरीके से शूट करते हैं।
और मैम के साथ एक और एपिसोड चाहिए तो भाई पार्ट फोर भी कमेंट कर देना।
यस, उसका भी कमेंट कर दो।
<laughs>
और साथ ही साथ मैम के सभी पुराने podcast का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, वो भी चेक आउट।
हाँ देख लो, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है।
चलो मिलते हैं आपसे, बाय बाय, जय श्री कृष्ण।
जय श्री।
जय श्री कृष्णा।